स्कॉट्लेंग में एक किसान था नाम था उसका फ्लैमिंग एक दिन वो अपनी किसानी कर रहा था पीछे से उसने आवाजे सुनी एक बच्चा दलदल में फसा हुआ था तो देखता है कि वो बच्चा कमर तक दलदल में धसा हुआ है और बनने के कगार पे था तो आलत यह और उसने उस बच्चे को बार निकाला बार निकाला उसको स्नानवनान करा है वो मरते हुए उसको बच्चे को बच्चा लिया और उस बच्चे को बला तू तेरा चला जा तो बच्चा चला गया है सेकेंडे वो क्या देखता है कि वो जोपड़े किसान का जोपड़े के साम उन्होंने बोला कि fleming आपने मेरे bachi को बचा और में कुछ इसके लिए कुछ करना चाहता हूं उन्होंने बोला कि बॉस यार यह तो मानपता का का मैं इंसानियत का कम है इसमें पैसे का लें देन का कोई पुला नहीं कुछ तो आपको लेना पड़ेगा वो बला नहीं सर आप आये इतनी बड़ी बड़ी बात है इतने में देखता है कि जो पड़े के अंदर से एक बच्छा दौड़ते हुए तो उस से रानी गया बहले कि यह बच्छा आपका है बोला हां तो कि एक काम कीजिए मे अधरीज मेडिकल कॉलिज जो लंडन का था बेस्ट और वो लड़का आगे जाके आप देखिये वह कौन बना मालू में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग बना वह लड़का आगे जाके अलेक्जेंडर फ्लेमिंग बना और 1928 28 सेप्टेमबर को उसने पेंसिलीन का फर्स्ट अविश्कार करने वाला कहानी में ट्विस्ट अभी आता है वह जो लड़का था जिस चर्चिल ने बचाया था ना उनके लड़के को निमोनिया हो गया और उसकी मौत जो यह मरने वाला था कि यही पेंसिलीन से वह बच्चा ठीक हुआ और वह लड़का बाद में जाके 1945 में इनको मेडिसिन का नोबल दिया गया और इनको बोला कि पेंसिलीन को पेटेंट करना है तो आपको क्रोड डॉलर मिलेंगे इसने बोला नहीं फ्रियाब चौर्च उसी के कारण सेकंड वर्ड वार में कम सिकम 20 से 30 लाग सिफाई पेंसिलीन के ठीक होने से हो गया कि जो बलाई है न वो पलट पलट के आती है तो जिल्दगी में बलाई करते रही है और जिल्दगी चलाते रही है आह आह